नमस्कार, Jantantra tv के इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। पूरे देश में इन दिनों पांच राज्यों में जो विधानसभा चुनाव हो रहे हैं उनको लेकर गहमा-गहमी है। खास तौर पर पर्वतीय राज्य उत्तराखंड में इन दिनों काफ़ी ठंड पड़ रही है, मगर सियासत में उबाल है। उम्मीदवारों की घोषणा को लेकर इंतजार किया जा रहा है, तमाम तरह की उठापटक हो रही है। इन तमाम मुद्दों पर बात करने के लिए हमारे साथ उत्तराखंड की राजनीति के जिन्हें अजात शत्रु कहा जाता है, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पूर्व मुख्यमंत्री harish rawat हैं हमारे साथ। harish rawat जी, स्वागत है आपका Jantantra tv पर।
बहुत धन्यवाद। Jantantra tv और उसके देखने वालों को मैं सबको प्रणाम करता हूँ।
आ, harish rawat जी, बहुत ही आ, इस समय आ, चह, चहलकदमी है, काफ़ी लोग नेता जो हैं वो कार्यकर्ताओं से घिरे हुए हैं। इन सब के बाद भी आपने समय निकाला है हमारे लिए बड़े कम नोटिस पर। आ, सबसे पहला सवाल तो यही है harish rawat जी कि लगभग कांग्रेस ये कह रही थी कि इस बार चुनावों में उत्तराखंड में हमने काफ़ी पहले से तैयारी शुरू कर दी थी, दिसंबर में ही आप लोग कह रहे थे कि 40-50 उम्मीदवारों की हमारी लिस्ट तैयार है, मगर अब तक कल सुबह से नामांकन होने वाला है और अब तक इंतज़ार ही हो रहा है।
हमने जानबूझ करके हमने काम भी कर दिया है, अपने उम्मीदवारों को इशारा भी कर दिया है, सब कर दिया है, लेकिन ज़रा सा देखना पड़ता है कि सत्तारूढ़ दल की क्या रणनीति है। हाँ, तो जो लास्ट मिनट पॉलिटिकल एडजस्टमेंट होते हैं कभी-कभी उनके लिए समय लगता है और हमारी सारी लिस्ट सब तैयार है।
अच्छा, लिस्ट आप कह रहे हैं लगभग तैयार है, केवल बीजेपी की लिस्ट का आप इंतज़ार कर रहे हैं।
आ, मैं केवल बीजेपी नहीं कहूँगा, बहुत सारे डेवलपमेंट होते हैं, कई वोट कटुआ पार्टियां भी आ जाती हैं, वोट कटुआ लोग भी आ जाते हैं, तो सब चीज़ों को देखना पड़ता है। टाइमिंग ऐसी रखनी पड़ती है कि ताकि पार्टी का काम भी होता रहे, चुनाव अभियान भी चलता रहे और साथ-साथ किसी स्थिति का कोई बीच में फ़ायदा न उठा ले। तो हमारी जो थोड़ी विलंब है, तो ये विलंब जो है रणनीतिक है और इससे न तो उम्मीदवारों के चयन में कोई दिक्कत आ रही है न और चीज़ों में कोई दिक्कत।
आपने कहा वोट कटवा पार्टी तो समझ में आ रहा है, वोट कटवा लोग, आपका इशारा।
हाँ, होते हैं कभी-कभी, उन्हें कहा फलां को यहाँ से खड़ा कर दो भाई, कुछ नहीं तो हज़ार दो हज़ार वोट ही काट देगा। तो इस तरीके की जो पर चीज़ें होती हैं, स्थितियाँ होती हैं, अब छोटी कॉन्स्टिट्यूंसीज हैं तो उसमें आपको बहुत माइन्यूटली ऑब्जर्व करना पड़ता है और लास्ट मिनट तक ऑब्जर्व करना पड़ता है। जैसे कहते हैं ना क्रिकेट की भाषा में जो है till last, last moment को आप देख करके तब आप बल्ला लगाते हैं कि क्या करना है इसमें।
जी, last minute adjustments, गेंद को अंतिम समय तक देख कर तब हिट करना है। harish rawat जी, जैसा हम बात करते हैं बीजेपी की पहली लिस्ट बीजेपी ने जारी कर दी है।
उन्होंने अपने 10 सिटिंग एमएलएस के टिकट काटे हैं। आपको लगता है कि जो एंटी इनकम्बेंसी की आप बात कर रहे थे, कहीं ना कहीं उसका काट बीजेपी ने निकाल लिया, अपने 10 विधायकों के टिकट काट दिए?
ये मंत्र अब उनका चल नहीं रहा है। लोग समझ गए हैं कि ये झूठ करते हैं, ऐसे चेहरे बदल करके काम चलाते हैं और लोगों का भाग्य तो बदलता नहीं, विकास तो बदलता नहीं, तो इसलिए उनके इस खेल को लोग समझते हैं और उत्तराखंड के लोग तो अच्छी तरीके से समझते हैं। और जहाँ जहाँ ये चेहरा बदल हुआ है, मैंने एक सरसरी निगाह देखी है, उनमें से आठ नौ सीटें तो हमारी तरफ बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे बिल्कुल दौड़ लगा करके आ रही।
जी। भाजपा के कद्दावर ने, नेता थे भुवन चंद खंडूरी, उनकी बेटी का भी टिकट काट दिया गया है।
मैंने कहा ना कि कई सीट सीटें तो जो है हमारी तरफ दौड़ करके आती हुई दिखाई दे रही।
तो इस बार harish rawat जी बहुत कॉन्शियस हैं आप, चूँकि इलेक्शन से पहले कुछ टर्मोइल भी हुए, व्यक्तिगत तौर पर आपको कहना पड़ा, लगा कि आप नाराज़ हैं पार्टी से, फिर आपको बुलाया गया दिल्ली।
नहीं नहीं, नाराज नाराज न पार्टी से था न कुछ व्यक्तियों से था, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी थी जो स्वाभाविक तौर पर आप किसी को कुछ बना रहे हैं तो भाई उसको कुछ काम करने वाले देंगे, कुछ और चीज़ देंगे, कुछ लोगों को लाइन अप करेंगे, कहेंगे भाई मदद करो। और मुझे ऐसा लगा कि मैं अपनी ड्यूटी ठीक से परफॉर्म कर पाऊँगा नहीं कर पाऊँगा, तो उसी क्षण में किसी समय मैंने ट्वीट कर दिया। ना, उसको नाराज़गी नहीं है, लेकिन हमारी पार्टी के आंतरिक लोकतंत्र को मेरा प्रणाम है कि पार्टी ने उसका कॉग्निजेंस लिया और बुला करके उन चीज़ों को सब सॉर्ट आउट किया।
अब आप पूरी तरीके से संतुष्ट हैं जो भी फैसले हुए अब, चूंकि अब तो बिगुल बज चुका है?
हम असंतुष्ट कभी थे ही नहीं, बल्कि असंतुष्ट कहना तो हमारे स्वभाव का अपमान है। हाँ, कुछ सवाल होते हैं कभी तो उठा देते हैं। अब के हमने सोचा सभी लोग ट्वीट करते हैं तो हम भी देख लेते तो बुढ़ापे में हमने ट्वीट पर हाथ आजमा लिया।
तो ये बुढ़ापे के ट्वीट का असर तो जोरदार रहा,
अरे <laughs> वो जिन्होंने जिन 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 लोगों ने उसका संज्ञान लिया उनको धन्यवाद है।
दिल्ली तक, दिल्ली तक सुनाई दे गया और ट्वीट की आवाज़ तो दिल्ली तक सुनाई दी, दिल्ली तक सुनाई दी, मगर उस ट्वीट की गूंज जो है। आ, एक बड़ा सवाल, चूंकि उत्तराखंड में जो हमारे तमाम दर्शक हैं और देश भर में भी हैं, वो जानना चाहेंगे, एक भाजपा के जो वरिष्ठ मंत्री जिन्हें बर्खास्त किया गया हरक सिंह रावत, उनको लेकर कांग्रेस किसी दुविधा में है, क्या आप स्थिति स्पष्ट कर सकते हैं आज के समय में क्या स्थिति है?
कुछ दुविधा में नहीं है।
क्या वापस आ रहे हैं वो पार्टी में?
मैं इस विषय में मैं सुपात्र नहीं हूँ। सुपात्र हैं पीसीसी अध्यक्ष, सीएलपी लीडर और पार्टी के प्रभारी, और ये लोग जो निर्णय करेंगे, पार्टी का निर्णय जो कुछ भी होगा वो सबको स्वीकार्य होगा। तो ये पार्टी को कभी-कभी रणनीतिक तौर पर निर्णय ज़रा सा आगे पीछे कुछ करने पड़ते हैं। यदि जो उनका निर्णय होगा हमारी तरफ से कुछ नहीं है, क्योंकि वो मे-, मेरे अधिकार क्षेत्र से बाहर की बात है, तो उसमें मेरी टिप्पणी करना उचित नहीं है।
हरीश जी ठीक है, ये बात मैं मानता हूँ कि निर्णय किसी और को लेना है, मगर आप वरिष्ठ नेता, कुछ ओपिनियन तो आपका होगा, आपसे राय मशवरा तो किया गया होगा, किया गया होगा।
जब ओपिनियन मांगी जाएगी तो जो माकूल बात होगी मैं कहूँगा।
हरक सिंह रावत तो ये कह रहे हैं कि मैं बड़े भाई हैं, माफ़ी मांगने को तैयार हूँ।
इसमें कोई शक थोड़ी है, मैं उम्र में उनसे बड़ा हूँ और इसमें भी कोई शक नहीं है कि जब वो हमारे साथ मिनिस्टर थे तो बड़ा अच्छा काम, मेरे मुझे मिनिस्टर के तौर पर उनसे कभी कोई ऐसी शिकायत नहीं रही, बल्कि जो भी काम उनको बताया, विशेष तौर पर हॉर्टिकल्चर और एग्रीकल्चर, सेरीकल्चर में मैंने उनको बहुत सारे उनसे इनोवेटिव काम करवाए and he get it done, उन्होंने क्या किया। तो, तो इसलिए
तो लोग मान लें कि harish rawat ने माफ़ कर दिया?
देखिए, जो चीज़ आपके हाथ में है ही नहीं, मान लिया माफ़ीनामा राष्ट्रपति दे सकते हैं तो उपराष्ट्रपति उसमें क्या करेगा और कहेगा जब तो अपना खाली मजाक बनाएगा। तो ये जब मेरे हाथ ही में नहीं है कोई चीज़ जो है जिसका निर्णय करना, तो वो तो उन्हीं को करना है जो कुछ करना है निर्णय, और जो होगा निर्णय वो हमको मान्य होगा, वो मान्य होगा। बल्कि मैं अ, सारे प्रेस का भी और पॉलिटिकल सर्कल का भी बड़ा आभारी हूँ कि इस विषय में लोग मेरी राय जानना चाहते हैं, तो मैं उनका बड़ा आभारी हूँ।
नहीं, इसलिए जानना चाहते हैं कि हरक सिंह रावत जी केवल आप ही से माफ़ी मांग रहे हैं और तो किसी से मांग नहीं रहे हैं। कह रहे हैं मैं लाख बार माफ़ी मांगने को तैयार
अरे भाव के से होता है ना, यदि मुझे किसी अपने साथी से कुछ ज़्यादती हो गई हो तो मैं उसे कहता हूँ यार भगवान से मैं माफ़ी माँगता हूँ, तो मैं उनका बड़ा भाई हूँ, यदि उसने कुछ किया होगा ऐसा तो उसके लिए उसने बड़े भाई को संबोधित करके कह दिया तो उसमें कोई हर्ज नहीं है।
हूँ। मगर क्या आप पार्टी को ये याद दिलाना चाहेंगे जब 2016 में जिस तरीके से उन्होंने, क्या आपको लगता है ये सब चीज़ें?
देखो, ये मुझे याद दिलाने की ज़रूरत नहीं है, इतिहास का एक ऐसा चैप्टर है जिस चैप्टर के जो लोग करता धरता थे वो मेरे कोई व्यक्तिगत अपराधी नहीं थे। उनका ये अपराध संसदीय लोकतंत्र के साथ था, क्योंकि दल बदल को अटल जी ने कहा था ना महापाप है, तो भाजपा ने वो महापाप करवाया था। ऐसा कोई अपने आप ही थोड़ी चले गए थे, अपने आप ही थोड़ी हुआ था। भाजपा ने, it was all Bhajpa tailored defection, और उसके लिए बहुत सारी ताकतें लगाई गई थी। इनके पास जो ताकतें हैं उन सब ताकतों का धन बल, दूसरा बल, सबका इस्तेमाल किया गया था। तो एक तो लोकतंत्र के प्रति जो गलती हुई है, यदि आप महसूस करते हैं किसी जंक्चर पर गलती हुई है तो उसको स्वीकार किया जाना चाहिए।
तो आप ये कह रहे हैं कि
और दूसरा, ये जो चार महीने हमारी सरकार, दो महीने तो गड़बड़ाई रही, राष्ट्रपति शासन लगा दिया, गर्दन हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, सब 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 उस चक्कर में जो बजट हमने 18 तारीख को पास किया था, स्पीकर ने जिसको पास घोषित किया था, हमने तत्काल जो है उस बजट को गवर्नर के अनुमोदन के लिए हमने वित्त विधेयक भेज दिया था, लेकिन हमारा वो वित्त विधेयक जो है हमको वापस ही नहीं मिला।
सरकार आ गई, बहाल हो गई, सुप्रीम कोर्ट ने एक ऐतिहासिक निर्णय दे दे करके सरकार को पुनर्स्थापित कर दिया। मुख्यमंत्री एक इति, ये भी एक इतिहास बन गया कि कोई गर्दन कटा हुआ मुख्यमंत्री फिर से गर्दन जुड़ा करके आ गया। <coughs> इवन बोम्मई केस जो <coughs> लीड केस है इस मामले में, उसमें भी मुख्यमंत्री रेस्टोर नहीं हो पाया थी। किसी और मामले में मुख्यमंत्री रेस्टोर नहीं हो पाते, हमारे मामले में मुख्यमंत्री के तौर पर आई केम बैक। चार महीने जो हमारे गड़बड़ा गए, पैंतालीस हज़ार करोड़ का बजट था और उसको क्रियान्वित ही नहीं कर पाए, तो जो राज्य के विकास का नुकसान हुआ वो ट्रेमेंडस था, बहुत बड़ा था।
तो संवैधानिक संकट जो उस समय का था, जो आपने,
इसलिए कोई किसी को उसके लिए भी तो कहना चाहिए कि भाई गलती हुई, राज्य के विकास पर इसका दुष्प्रभाव पड़ा।
तो आप ये कह रहे हैं कि उस समय जो संवैधानिक संकट आया, राज्य के विकास के ऊपर संकट आया, इसके भी कल्प्रिट रहे हैं।
एक बात मैं आपसे बहुत खुला कह देना चाहता हूँ, ये तो खाली किरदार थे, ये तो अपना किरदार निभा रहे थे, ये तो पात्र थे खाली। जो सूत्रधार थे वो तो दिल्ली में बैठे हुए थे, वो सूत्रधार तो भाजपा थी। तो जब तक ये दो बातें कि लोकतंत्र के प्रति अपराध हुआ है और उत्तराखंड के विकास के प्रति अपराध हुआ है, ये दो बातें कोई कोई पात्र कहे तो सही, जो जिसका इस्तेमाल किया गया वो तो कोई तो कहे। आखिर जिसका नुकसान हुआ उसे तो कोई कुछ कह नहीं रहा। harish rawat का क्या नुकसान हुआ?
तो आप कह रहे हैं कि खाली व्यक्तिगत तौर पर आपसे माफी मांगने से कोई,
एक, ने, एक नेता चर्चा पर्चा में रहे, यही बड़ी बात है। तो इन्होंने, मैं तो बड़ा आभारी हूँ। अब कोई कोर्ट के कभी जजमेंटों के पन्ने पलटेगा तो उसमें भी harish rawat होगा। हाँ? तो ये तो मेरे लिए तो जो है ये तो पार्ट ऑफ पॉलिटिकल गेम।
harish rawat जी, आपकी बात से मैं इतना तो समझ गया हूँ कि आप आ, कहीं ना कहीं माफ़ करने को तैयार नहीं हो, पुरानी चीज़ें आप भूले नहीं हैं। इतना मैं जो आप बता रहे हैं, पुरानी चीज़ें याद कर रहे हैं और जिस तरीके से भावुक हो रहे हैं, आप भूले नहीं हैं उस चीज़ को अब तक।
वो वो मेरी वो नहीं थी, वो लोकतंत्र और उत्तराखंड का विकास, ये दोनों से जो भी कहना है दोनों से कहना है। मैं तो कुछ भी नहीं हूँ, मैं, मैं फिर बड़ा भाई बड़ा भाई कैसा रहा जो है, बड़ा कैसे उम्र दरा सयाने आदमी को छोटे को तो माफ़ करना ही चाहिए। तो मैं ये ऐसी से तो परिवार चलता है, इसी से समाज चलता है। तो हम तो वो सामाजिक व्यवस्था के मानने वाले लोग हैं। जब कोई आकर के ये लगता है कि क्षमा भाव में है तो हम उसको कहने भी नहीं देते, भाई उसको, उसको कहीं उसके दिल न दुखे, हम दूरी से कह देते भाई हमको कोई वो नहीं है, आप अपना करिए, मस्त रहिए।
जी जी। आ, तो कहीं ना कहीं ये माना जाए कि पार्टी जो भी फैसला लेगी आ, वो harish rawat मानेंगे उसको।
हाँ हाँ बिल्कुल, जनतंत्र में कह रहा हूँ, जब जनतंत्र के सामने कह दिया तो उसके बाद क्या रह गया।
कोई बीच का रास्ता निकाला जा रहा है, बताया जा रहा है वो चुनाव नहीं लड़ेंगे, उनके परिवार से किसी को टिकट दे दिया जाए,
ये, ये सब चीज़ें पार्टी, पार्टी को तय करना है, ये सब पार्टी को तय करना है, ये पार्टी को तय करना है।
आपकी भी बात रह जाए। और जी जी जी। harish rawat जी, आ, आपको उत्तराखंड की राजनीति का आजाद शत्रु माना जाता है। कई आए और गए, पता नहीं कितने मुख्यमंत्री जब से उत्तराखंड राज्य बना आए गए, मगर आपका रेलेवेंस एज it is रहा। क्या कारण है, क्या माने कि harish rawat में क्या वो बात है कि आज भी, चाहे कांग्रेस देखें या भाजपा देखें, भाजपा में भी तमाम नेता आप देखिए, त्रिवेंद्र सिंह रावत आपके मित्र हैं, उन्होंने कहा मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा, तो तमाम लोग इरेलीवेंट होते जाते हैं, मगर harish rawat वहीं के वहीं हैं आज।
नहीं, नहीं, त्रिवेंद्र सिंह मेरे मित्र नहीं है, हमारे तो घोर राजनीतिक शत्रु हैं।
राजनीतिक शत्रु हो सकते हैं व्यक्तिगत तौर पर तो।
सोचे नहीं, नहीं, व्यक्तिगत तौर पर जो है मैं उनकी एक बात का कायल था कि उन्होंने जो उस्ताद इधर उधर गड़बड़ करते थे उन उस्तादों पर सब पर नियंत्रण रखा हुआ था। तो ये, ये उनका, उनके जो, जो जिसका गुण है, अब तीरथ सिंह रावत हैं, सादगी की प्रतिमूर्ति है। मतलब राजनीति के अंदर आज़ाद शत्रु शब्द तो उन जैसे लोगों के लिए उपयोग होता है, मगर अब ये, ये ऐतिहासिक फैक्ट है कि क्यों बनाया, क्यों उसको हटाया, किसी के समझ में नहीं आया, केवल भाजपा ही जानती है उसकी अपनी माया। तो ये है सब।
तो भाजपा का जो गफलत रहा, तीन तीन मुख्यमंत्री बदले गए, इसका लाभ क्या जमीन पे मिल रहा है आपको? क्या आप जा रहे हैं लोगों के बीच में, ये मुद्दा है उत्तर?
हाँ, आज जन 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 की आवाज़ में है तीन तिगाड़ा काम बिगाड़ा। लोग समझते हैं ये तीन तिगाड़ों ने जो भाजपा ने दिए, इन, इन्होंने उत्तराखंड का विकास बिगाड़ दिया, सब डिरेल हो गया सब।
मगर एक बीजेपी के लोग ये कहते हैं कि इसका एक अच्छा पक्ष ये है कि एक युवा चेहरा, धामी जो हैं, धामी के रूप में उन्हें एक युवा चेहरा मिल गया है और वो कह रहे हैं कि अब उत्तराखंड को युवा नेतृत्व की जरूरत।
आपने पौने पाँच साल उत्तराखंड के अरमानों का खून कर दिया, विकास चौपट कर दिया, समाज कल्याण की योजनाएं बंद कर दी, लोक कल्याण लो प्रायोरिटी हो गया और कुशासन व्याप्त हो गया। इसीलिए तो तुमको बदलने पड़े मुख्यमंत्री। कोई तो लॉजिक होगा ना, यही एक लॉजिक हो सकता है जो मैं दे रहा हूँ। तो पौने पाँच साल अब ऐसी सरकारें देते हैं और लास्ट में कहते हैं एक जमूरे को पकड़ करके खड़ा कर देते हैं आगे, जिसको आप कभी कभी अपने डिस्पेंशन में मंत्री के लायक नहीं समझते, राज्य मंत्री के लायक नहीं समझते, उसको आप खड़ा कर देते, कहते हैं ले आए ले आए, ये भाग्य विधाता है हमारा, युवा है युवा है युवा है। तो ये, ये कोई ऐसा थोड़ी है कि कहीं कोई वो हो रहा है, मनोरंजन का खेल हो रहा है और मदारी कहे आ जमूरे, और जमूरे को खड़ा कर दे और जमूरा जो है के लिए सब ताली बजा दे, सब ताली बजा दे।
लोग समझ रहे हैं, आप, आपको लगता है लोग समझ रहे हैं कि लास्ट मोमेंट में जो चेंजेस किए गए हैं इसका फ़ायदा बीजेपी नहीं ले पाएगी। जो ये नैरेटिव सेट किया जा रहा है कि एक नया चेहरा है, युवा चेहरा है, नया जोश है, ये नैरेटिव आपको लगता है नहीं चल पाएगा?
मगर इसके पीछे जो पौने पाँच साल की विफलताएं हैं, हाँ, या तो फिर उसके लिए भाजपा माफ़ी मांगे, कहे कि वो माफ़ी मांगते हैं हमसे, ये हुआ, हमने ये अपराध किया उत्तराखंड के साथ और अब ये बच्चे को ले आए हैं, इसको शिका पड़ा दीजिए कुछ करके उत्तराखंड वालों से कहें तो उत्तराखंड तो भाजपा के लिए जो है प्रयोगशाला है ना।
वो भी लोग देखेंगे आपके।
उनको जब भी मौका दिया उत्तराखंड के लोगों ने, पहली बार अंतरिम सरकार बनाई, पौने दो साल में दो मुख्यमंत्री दे दिए, दूसरी बार तीन बार बदल कर दिया, जब उनको पाँच साल के लिए लाए, कभी कहा खंडूरी हैं ज़रूरी, फिर कहा नहीं निशंक हैं ज़रूरी, फिर कह दिया निशंक भ्रष्ट हैं, फिर खंडूरी हैं ज़रूरी। तो ये नाटक सारे उत्तराखंड ने देखा और काम धंधा कुछ नहीं हुआ। और उसके बाद अब के आए सत्ता में तो अब के तो बिल्कुल एक दो तीन है, वो तो चौथा भी हो जा रहा था, तो बाल बाल बच गए।
अच्छा, चौथा भी होने वाला था,
हाँ हाँ हाँ, कोप भवन में कुछ लोग चले गए थे, चौथे पर यहाँ चर्चा शुरू हो गई थी, भाई ये नहीं चल पाएगा, चौथा लाओ, है, चौथा लाओ। तो किसी ने कहा तुम लोग harish rawat को फिर मुख्यमंत्री बनाना चाहते हो, तो ये ज़रा डर गए। उन्होंने कहा साला वो बड़ी मुश्किल से तो उससे निजात पाई उस समय, और वो फिर आ गया, जब तो गड़बड़ हो जाएगा, तो फिर ये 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 ये, ये बच गए। है?
मगर फिर भी harish rawat जी कोई ये कह सकता है,
लेकिन इनको जिस जमूरे स्टाइल में बीजेपी के नेतागण पेश कर रहे हैं, कभी अमित शाह जी, कभी मोदी जी, है, मे, मेरे परम मित्र, अरे ऐसे परम मित्र को का तुम जिस समय मंत्रिमंडल पहला बन रहा था उस समय कहाँ ख्याल था तुमको? ऐसे परम मित्र का ख्याल दूसरी बार नहीं रहा। अब नाम भी पूरी तरीके से याद करने में समय लगा होगा तो मगर लोगों के सामने पेश कर रहे हैं। ये
मगर harish rawat जी इसका असर हो सकता है कांग्रेस हाईकमान पर भी साइकोलॉजिकली पड़े। आपके जो क्रिटिक्स कांग्रेस में वो कहेंगे देखिए नया नेतृत्व तो बीजेपी खड़ा कर रही है, वहाँ युवाओं को मौका दे रही है, तो तो आप कैसे काउंटर करेंगे? युवाओं के बीच harish rawat कैसे पेनिट्रेट करेंगे?
युवाओं को हम काफ़ी मौका दे रहे हैं और हमारा जो घोषणा पत्र है अगले पाँच साल का कार्यक्रम है वो बहुत जवां कार्यक्रम है, फड़कता हुआ जवानी से भरपूर है।
अच्छा, घोषणा पत्र जवान रहेगा।
हाँ, और हम, हाँ, हमने, हमने बल्कि हमने तो भाजपा वालों से कहा यदि टेस्ट जो है सौ मीटर दौड़ लगाने से होता, आओ मेरे साथ दौड़ लगाओ। यदि सूझबूझ और विचारधारा समझ और विकास की किसी के पास समझ हो उस सबसे होता है तो देख लो तुम कहाँ पर खड़े हो, अंदाज लगा लो। मैंने कहा तुम्हारी पार्टी की कलेक्टिव विजडम तो पाँच साल उत्तराखंड के लोगों ने देखी ना, collectively they could not deliver anything, कुछ भी नहीं कर पाए उत्तराखंड के अंदर।
harish rawat जी, एक मुद्दा और पूरे देश भर में रहता है कि कांग्रेस स्टेट लीडरशिप को प्रोजेक्ट नहीं करती है। एक जो है कि कलेक्टिव लीडरशिप में चुनाव लड़ेंगे, इसका खामियाजा कई जगह उठाना पड़ता है। आप देखिए आम आदमी पार्टी किस तरीके से स्ट्रेटेजिकली काम करती है, उन्होंने पंजाब में हो चाहे गोवा में हो, बाकी पार्टियां मुख्यमंत्री प्रोजेक्ट करती है। क्या दिक्कत है कि कांग्रेस इस तरीके से ये डिसीजन लेने से बचती है कि एक लीडरशिप प्रोजेक्ट किया जाए स्टेट?
देखिए, हमारे पास योग्य लोग ज़्यादा हैं, सक्षम लोग हैं, तो सब यदि आपके पास उनके पास है ही नहीं, उनमें से कुछ छांटने पड़ते हैं, और हमारे पास हैं तो हमको सबको साथ खड़ा करना पड़ता है। ये तो सीधा सा फॉर्मूला है। जब आपके पास एक काम को करने के लिए तीन चार लोग हैं तो उनको मिला जुला करके कहना पड़ेगा लोग परफॉर्म कर।
बट harish rawat जी, तमाम जो सर्वे आ रहे हैं अलग अलग एजेंसियों के, चैनलों के, उसमें जब ये सवाल पूछा जाता है कि मुख्यमंत्री का सबसे पॉपुलर चेहरा कौन है कटिंग अक्रॉस पार्टी लाइन, तो आप साफ तौर पर बड़े मार्जिन से आप harish rawat का नाम सामने आता है। फिर क्यों ऐसा नहीं होता कि harish rawat को कांग्रेस प्रोजेक्ट कर दे ऑफिशियली चीफ मिनिस्टर का कैंडिडेट? क्या बात है जब ऑफिशियल डाटा है, सर्वे हैं, सब कुछ है और इंडिपेंडेंट फिगर्स हैं।
आप, आप ये चाहते हैं कि मैं अपनी कुंडली में देखूं, कोई कुंडली में तो दोष नहीं है। मैं खैर आप हमारे छोटे भाई हैं, आपके सुझाव का मैं ख्याल रखूंगा।
जी। आ, नहीं, चूंकि कई लोग ये कहते हैं कि ये चुनाव आपके लिए काफ़ी इमोशनल भी है, जिस तरीके से आपका आउटब्रस्ट हुआ, उम्र के इस पड़ाव पर हैं जहां कहीं ना कहीं कांग्रेस को ये देखना चाहिए कि अगर इतना कोई वरिष्ठ नेता और इतना एक्सेप्टेबल फेस है तो उसे प्रोजेक्ट कर देना चाहिए। ऐसे लोग बात करते हैं, इसलिए मैंने सवाल।
नहीं नहीं, चुनाव तो हमारी लीडरशिप पर लड़ा जा रहा है, पार्टी ने कहा हमारी लीडरशिप पर लड़ा जाएगा।
लीडरशिप आप ही की।
सवाल मुख्यमंत्री का है ना, वो हम भी चाहते हैं कि वो काम सोनिया जी करें। हमारी बड़ी पुरानी प्यारी प्यारी रवायत है, हम उसको बनाए रखना चाहेंगे। That is time, time tested formula. जहाँ तक चुनाव लड़ने का सवाल है, पार्टी ने उसमें मुझे जवान माना है, उनसे कहा रणक्षेत्र में उतरो, तुम्हारा हमारी, हमारी लीडरशिप में लड़ाई होगी।
जी जी। आ, इससे अलग हटके एक सवाल है कि आम आदमी पार्टी एक स्पॉइलर के तौर पर आप लोग को आप लोग कह रहे हैं कि एक स्पॉइलर के तौर पर है आम आदमी पार्टी, नई पार्टी है, आपको लगता है किसी तरह का अंडर करंट फॉर चेंज अगर है तो उसका फ़ायदा आम आदमी पार्टी को मिल सकता है उत्तराखंड में?
देखिए, बदलाव का मूड है, बिल्कुल स्पष्ट है, मगर भाजपा चिंतित थी और थोड़ा सा जो वोट उधर से निकल करके एक मुश्त कांग्रेस की तरफ आ रहा था, तो उसमें एक दावेदार निकल आया, तो इसलिए थोड़ा भाजपा रिलैक्स महसूस कर रही है उनकी उपस्थिति से।
कि भाजपा अगर रिलैक्स हो रही है तो आपके लिए चिंता, आप, आपको चिंतित होना चाहिए।
हाँ, बिल्कुल चिंता का विषय है। इसीलिए जो है हम एग्रेसिवली अपनी पॉलिसीज़ को आगे रख रहे हैं ताकि जो एंटी इनकम्बेंसी वोट है, जो भाजपा से नाराज़ है, वो सीधे हमारे पास आए, वो ये खतरे को समझे कि भाजपा को बदलना है तो कांग्रेस ही विकल्प है।
एक और आ, आ, उत्तराखंड में पॉलिटिकल डेवलपमेंट हुआ है, जो स्वर्गीय सीडीएस थे विपिन रावत, आ, उनके भाई भाजपा में ज्वाइन किए हैं। आ, आपको लगता है इसका कहीं ना कहीं सहानुभूति के तौर पर फ़ायदा भारतीय जनता पार्टी को होगा, या एक स्ट्रेटेजिकली एक उनका ये मूव?
वैसे वैसे देखिए, लोगों के अपने अपने फैसले होते हैं, अपने अपने फैसले होते हैं, लेकिन कुछ फैसले कभी-कभी जिनको सब मानते हैं उनको पार्टीजन बनाना, यदि आप भाजपा की बात करेंगे, कांग्रेस की बात करेंगे, तो फिर थोड़ा दरार तो पैदा हो ही जाती है। तो बिपिन रावत जी सबके प्यारे थे, सबके आदरणीय हैं, बल्कि कांग्रेस पार्टी ने तो उनके उसमें एक ज्योति जला करके रखी। हाँ, आज भी हमारे पार्टी के ऑफिस में शोभायमान है। और उनके भाई ने क्या निर्णय लिया ये उनका निर्णय हो सकता है, मुझे मालूम नहीं किन परिस्थितियों में उन्होंने ये निर्णय लिया है, क्या है क्या नहीं है, लेकिन हमारे सबकी सामूहिक सजा है। और सत्यता ये है, जनरल लक्ष्मण सिंह जी, इनके पिताजी वो थल सेना उपाध्यक्ष थे, वो कांग्रेस लीनिंग के व्यक्ति थे, हमारे साथ थे, हाँ, वो हमारे साथ थे। और विपिन जी की सोच भी मैं बहुत अच्छी तरीके से जानता हूँ कि वो इंडियन आर्मी की जो सेकुलर अप्रोच है वो उसके बहुत बड़े वो थे, वो, वो पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस को आर्मी में बर्दाश्त करने नहीं करते थे। वो कहते नहीं है तो पार्टी आर्मी को तटस्थ रहना चाहिए, तभी हिंदुस्तान सुरक्षित रहेगा। तो जिसकी इतनी बड़ी सोच हो तो उस सोच में ये पता नहीं भाजपा वाले जो है ये किसका ईमान डिगा दे, ये तो इनका कोई भरोसा थोड़ी है।
जी। एक सवाल पॉलिटिकल कैंपेन को लेकर है, चूँकि कोविड का थर्ड वेव भी चल रहा है, जिस कारण इलेक्शन कमीशन के कई रेस्ट्रिक्शंस हैं, काफ़ी बदला बदला सा चुनाव प्रचार रहेगा। लोग कहते हैं कि सोशल मीडिया और वर्चुअल मीडिया में भाजपा का प्रभाव ज़्यादा है। आपको लगता है इसका एक डिसएडवांटेज कांग्रेस के साथ रहेगा, क्योंकि आप बड़ी रैलियां, सभाएं, जनसंपर्क नहीं कर पाए?
देखिए, हम तो नहीं होने देंगे डिसएडवांटेज अपने उसमें। हम, हमने तो जिस दिन से इलेक्शन कमीशन ने वो किया, हमने ऑनलाइन शुरू कर दिया है। मेरे, मैं यहाँ आया हूँ तो यहाँ भी मैंने स्टूडियो बना रखा है, मैं दो तीन घंटा उस पर लगाता हूँ। बल्कि मेरे साथी जो टिकट मांगने वाले हैं बड़े अप्रसन्न हैं मुझसे, क्योंकि मैं जो टाइम बचता है तो उन पर निकाल दे, उस पर वहाँ लगाता हूँ। लेकिन एक चीज़ है, political parties other than BJP थोड़ा डिसएडवांटेज तो रहेगा। सबसे बड़ा एडवांटेज जो है, जो दूर दराज के क्षेत्र हैं जहाँ इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं है, उनको रहेगा। वो कैसे जान पाएंगे कि किस पार्टी का क्या थिंकिंग है, कैसे उन तक पहुँचेगी।
तो कुछ रिलैक्सेशन आप उत्तराखंड के लिए मांगेंगे चुनाव आयोग से?
तो हम, हम चाहते हैं इलेक्शन कमीशन इस पर विचार करे, एक ऐसा प्लेटफॉर्म क्रिएट करे जिस पर आकर के सब लोग अपनी अपनी बात कर सकें और लोगों तक पहुंच जाए। हर जगह ब्लॉक में, हर ब्लॉक में कर दे, हर तहसील में कर दे, हर इम्पोर्टेंट जगहों में कर दे, ताकि लोगों तक हर पार्टी अपनी बात पहुंचा दे। तो ये खर्चा जो है इलेक्शन कमीशन को उठाना चाहिए।
तो अंतिम सवाल harish rawat जी यही रहेगा कि ज़्यादातर जो सर्वेज और ओपिनियन पोल्स हैं आ, उनमें लगभग कांटे की लड़ाई उत्तराखंड में दिख रही है। कई बार ऐसा पहले भी हुआ है कि कांग्रेस जीत के नज़दीक पहुंचकर जीत नहीं पाई। इस बार के चुनाव को आप कैसे देख रहे हैं? क्या एकदम कांग्रेस पहुंच जाएगी या इस बार भी कुछ कमी रह जाएगी?
इस हम बहुत अच्छी स्थिति में हैं और जीतेंगे ही, क्योंकि हमारी जीत में, कांग्रेस की जीत में उत्तराखंड की जीत है और उत्तराखंडियत की जीत है। इसलिए हमको ये लड़ाई केवल कांग्रेस के लिए नहीं जीतनी है, उत्तराखंड के लिए भी जीतनी है और उत्तराखंडियत के लिए भी जीतनी है। तो हमारे साथी हैं, वो जीत को इंश्योर करेंगे।
और उस जीत के बाद क्या harish rawat एक बार और तैयार हैं इस तिहत्तर बहत्तर साल की उम्र में लीड करने के लिए उत्तराखंड को?
आप मुझे सत्तर बहत्तर साल कह के डराना चाहते हैं?
<laughs> नहीं, मैं पूछ रहा हूँ कि, कि राजनीति में उम्र के, उम्र का बहुत लिए जो है पॉलिटिकल पार्टीज ध्यान रखती है, इसलिए मैं पूछ रहा हूँ कि क्या आप मेंटली प्रिपेयर्ड हैं एक बार और लीड करने के लिए? आप अपनी तरफ से, पार्टी जो फैसला ले,
ये निर्णय पार्टी को करना है, मैं नहीं जानता, मैं उसको प्रीएम्प्ट नहीं कर सकता, लेकिन अभी भी मेरे में काफ़ी खेल बाकी है।
आप अपनी तरफ से मौका मिलेगा तो ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद harish rawat जी, आपने समय निकाला। तो harish rawat थे जो साफ तौर पर इशारों इशारों में कह रहे हैं कि अभी काफ़ी कुछ राजनीति इनमें बाकी है और कहीं ना कहीं, आ, उत्तराखंड में वो उम्मीद कर रहे हैं कि कांग्रेस चुनाव जीतेगी।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download the Jantantra TV app, available on Google Play and App Store. Download it now.